नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। aam aadmi party के संयोजक arvind kejriwal की मुश्किलें लगातार बढ़ रही हैं। aam aadmi party के एक के बाद एक नेताओं पर गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है और अब ये बड़ी खबर है कि aam aadmi party को एक और बड़ा झटका लगा है। दरअसल AAP विधायक Prakash Jarwal को कोर्ट ने दोषी करार दिया है। जी हां, दक्षिणी दिल्ली के एक डॉक्टर राजेंद्र भाटी की आत्महत्या के मामले में AAP विधायक को दोषी करार दिया गया है। Prakash Jarwal के aam aadmi party के विधायक हैं, जिनको लेकर कोर्ट ने यह बड़ा फैसला सुनाया है और आईपीसी की धारा 306 और 120 बी के तहत उन्हें दोषी ठहराया गया है। जारवाल के साथ-साथ दो अन्य लोग हैं जिन्हें इस मामले में दोषी पाया गया है। हालांकि इनके लिए अभी सजा का ऐलान नहीं हुआ है। 13 मार्च को सुनवाई होगी और तब सजा इनके लिए निर्धारित होगी। लेकिन ये एक बड़ा मामला है जो कि 4 साल पुराना है और 4 साल से इस मामले में जो Prakash Jarwal हैं, aam aadmi party के विधायक, वो जेल भी जा चुके हैं, जमानत पर बाहर हैं, लेकिन अब इस मामले में दोषी करार उन्हें दिया गया है। इसका मतलब साफ है अब इस मामले में उन्हें जेल की सजा हो सकती है। कितने साल की सजा होगी ये आने वाले वक्त में कोर्ट तय करेगी।
एएपी का मतलब आज aam aadmi party नहीं, एनार्किस्ट आपराधिक पार्टी बन चुका है। जिस प्रकार से उनके विधायक को न केवल अबेटमेंट ऑफ सुसाइड में कन्विक्ट किया गया है, बल्कि एक्सटॉर्शन करने के लिए, मतलब कि लोगों से उगाई और वसूली करने के लिए उनको कन्विक्ट किया गया है। इसका मतलब साफ है कि aam aadmi party का चरित्र ही आपराधिक पृष्ठभूमि वाला है। ये कोई पहले उनके नेता नहीं जो कन्विक्ट हो रहे हैं, उनके हरियाणा के नेता भी कन्विक्ट हुए, पंजाब के नेता भी वसूली से लेकर भ्रष्टाचार के लिए या तो उनके ऊपर केस चल रहे हैं। और दिल्ली का तो मामला हम सबके सामने है कि sanjay singh हो, Manish Sisodia हो, या चाहे विजय नायर हो, या स्वयं arvind kejriwal हो, उनके ऊपर शराब घोटाले की तलवार किस प्रकार से लटक रही है और कोर्ट भी कोई राहत नहीं दे रहा। और ताहिर हुसैन वाली aam aadmi party है, तो अपराध करना और एनार्की करना और वसूली करना ये इनका चरित्र बन चुका है। भ्रष्टाचार आज उनके लिए शिष्टाचार है। इसीलिए जब भ्रष्टाचार के मामले में बुलाया जाता है तो ईडी के सामने पेश होने के बदले आज arvind kejriwal विक्टिमहुड कार्ड खेलते हैं। और ये लालू प्रसाद यादव जी के कंपटीशन में, लालू जी भी कन्विक्ट हुए हैं भ्रष्टाचार में, ये उगाही के लिए कन्विक्ट हो रहे हैं। आज अन्ना हजारे जी को कैसा लग रहा होगा कि जो लोग राजनीति बदलने आए थे आज वो राजनीति में लालू प्रसाद यादव जी वाली हरकतें कर रहे हैं। तो मुझे लगता है कि कितना पतन हुआ है इनकी राजनीति का, ये आज सबके सामने आ चुका है।
तो आपको मैं जानकारी दे दूं कि स्पेशल जज एम के नागपाल की अदालत ने यह फैसला सुनाया है। नवंबर 2021 में एक अन्य बेंच ने भी aam aadmi party के खिलाफ आरोप तय किए थे विधायक के खिलाफ, और अब इस मामले में कोर्ट ने जब सुनवाई की है तो उन्हें दोषी करार दिया गया है। Prakash Jarwal की मुश्किलें अब जाहिर तौर पर बढ़ चुकी हैं। हालांकि वो खुद को लगातार निर्दोष बता रही हैं, लेकिन जिस तरीके से ये मामला सामने आया था, दक्षिणी दिल्ली के एक डॉक्टर राजेंद्र भाटी ने आत्महत्या की थी और इस मामले में जो सुसाइड नोट बरामद हुआ था उसमें aam aadmi party के विधायक जो हैं Prakash Jarwal, उनका नाम लिखा हुआ था, जिसके बाद से इस पूरे मामले में जो अदालती कार्रवाई है वो चल रही है और अब सजा का ऐलान होना बाकी है। उन्हें दोषी करार दिया गया है। दोषियों की सजा के मुद्दे पर अब 13 मार्च को कोर्ट में सुनवाई होगी। जब हम इस मामले की बात कर रहे हैं तो जानकारी दे दूं कि साउथ दिल्ली के दुर्गा विहार इलाके में रहने वाले डॉक्टर राजेंद्र सिंह ने 18 अप्रैल 2020 को अपने घर में ही फांसी लगाकर आत्महत्या की थी। आत्महत्या करने से पहले डॉक्टर राजेंद्र भाटी ने एक सुसाइड नोट लिखा और विधायक Prakash Jarwal के खिलाफ बड़ा आरोप लगाया। उन्होंने अपनी मौत का जिम्मेदार ही विधायक Prakash Jarwal और उनके करीबी सहयोगी कपिल नागर को बताया था। उन्होंने अपने सुसाइड नोट में इस बात का जिक्र किया था कि विधानसभा चुनाव के पहले ही वो पानी टैंकर चलवाने के बदले लाखों रुपए उसके साथ कई लोगों से ले चुका था। उसके बावजूद फिर भी वो लाखों रुपए डॉक्टर से मांग रहा था, जिसके चलते डॉक्टर राजेंद्र भाटी काफी मानसिक स्थिति उनकी कमजोर थी, वो परेशान थे और इस वजह से उन्होंने ये कदम उठाया। तो आपको ये जानकारी दे दें कि खानपुर, देवली, संगम विहार, अंबेडकर नगर और कई इलाके हैं जिनमें सालों भर पानी की समस्याओं से लोगों को जूझना पड़ता है, लेकिन टैंकर के नाम पर ये aam aadmi party के विधायक Prakash Jarwal जो लाखों रुपए वहां की लोगों से वसूल रहे थे, खासतौर पर डॉक्टर पर दबाव बनाया गया। तो इस तरह का ये मामला था जबरन वसूली का, जिसके चलते कहीं ना कहीं इस तरीके के हालात बने और इस तरीके से डॉक्टर राजेंद्र भाटी ने आत्महत्या कर ली और उनकी तरफ से जो जारवाल और उनके साथी हैं, दरअसल उन पर ये आरोप लगा कि दरअसल टैंकर मालिकों से वो जबरन वसूली करते हैं। और राजेंद्र भाटी के जो बेटे हैं हेमंत, उनकी तरफ से दरअसल शिकायत दर्ज कराई गई, जिसके बाद इस पूरे मामले की जांच पड़ताल शुरू हुई और ये आरोप लगा कि देवली विधानसभा इलाके के जो विधायक हैं यानी Prakash Jarwal, वो दरअसल जबरन वसूली कर रहे हैं। आत्महत्या के लिए वो उकसाया उन्होंने और आरोप 9 मई 2020 में उन्हें गिरफ्तार इन आरोपों के जरिए किया गया। जून 2020 में हाईकोर्ट से जमानत मिलने के बाद वो जेल से छूटे थे, लेकिन लगातार अदालती कार्रवाई उन पर चल रही थी, ये पूरा केस चल रहा था। अब जाकर इस मामले में aam aadmi party के विधायक Prakash Jarwal और दो अन्य लोगों को इस मामले में दोषी करार दिया गया है। साफ तौर पर यह कहा गया है कि उन्होंने आत्महत्या के लिए उकसाया है, जिन पर दो धाराएं 306 और साथ ही 120 बी के तहत उन्हें कोर्ट ने दोषी पाया है। अब सजा का ऐलान जो है वो 13 मार्च को होगा। लेकिन इस पूरे मामले को लेकर जो दिल्ली अब BJP के मीडिया हेड हैं प्रवीण शंकर कपूर, उनकी तरफ से बाकायदा पोस्ट किया गया है, जहां उन्होंने ये जानकारी दी है कि arvind kejriwal के नवरत्न टैंकर माफिया देवली से विधायक Prakash Jarwal, जिन्हें दोषी पाया गया है डॉक्टर की आत्महत्या के केस में, केजरीवाल इस विधायक को विधानसभा से तुरंत निष्कासित करें, ये मांग अब BJP की तरफ से शुरू हो गई है। मैं आपको जानकारी दे दूं, aam aadmi party जिस तरीके से राजधानी दिल्ली में सत्ता पर काबिज है, लेकिन आपके जो तमाम विधायक हैं, जो बड़े नेता हैं, वो किसी ना किसी मामले में कानूनी कार्रवाई का सामना कर रहे हैं। खुद दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal को ईडी आठ समन जो है वो शराब घोटाले के मामले में भेज चुकी है और अब उन पर गिरफ्तारी की तलवार लटकी हुई है। उन्हें कभी भी ईडी गिरफ्तार कर सकती है अगर वो इस तरीके से ही समन को दरकिनार करते हैं। इसके अलावा चाहे फिर बात Manish Sisodia की की जाए, फिर चाहे बात sanjay singh की की जाए, जो कि पिछले करीब एक साल से Manish Sisodia जेल में बंद हैं, sanjay singh भी बीते कई महीनों से जेल में बंद है। इसके अलावा सोमनाथ भारती से लेकर कई ऐसे नेता हैं जो कि कानूनी कार्रवाई का सामना कर चुके हैं, जो जेल जा चुके हैं। और अब सवाल ये है कि जो दोषी करार दिए गए हैं Prakash Jarwal, उनको क्या सजा कोर्ट की तरफ से सुनाई जाती है? क्या अब एक और विधायक जो है aam aadmi party का राजधानी दिल्ली में वो सलाखों के पीछे होगा? लेकिन arvind kejriwal चीख चीख कर अब भी जनता के सामने खुद को कट्टर ईमानदार बताते हुए BJP पर आरोप लगाते हैं। लेकिन BJP का साफ तौर पर यह कहना है कि आखिर अगर आप इतने ही पाक साफ हैं तो फिर कानूनी प्रक्रिया से आप क्यों नहीं बच पा रहे हैं? ये सबसे बड़ा सवाल है। आपको जमानत क्यों नहीं मिल रही है जिस तरीके से कोर्ट की सुनवाई अलग-अलग मामलों में चल रही है? लेकिन ये एक और बहुत बड़ा झटका arvind kejriwal के लिए माना जा रहा है, वो भी तब जो ब-, दो बड़े नेता जेल में बंद हैं, खुद संयोजक पर गिरफ्तारी की तलवार लटकी है और इस तरीके से लोकसभा चुनाव करीब हैं, उन सब के बीच अब aam aadmi party के विधायक Prakash Jarwal को दोषी करार देते हुए कोर्ट ने 13 मार्च को सजा के ऐलान करने की बात कही है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले को लेकर क्या राय है, मैं कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। धन्यवाद।